आज मैं आपके साथ शेर करूंगी आलू मटर की मिंटों में सबजी बन जाने वाली सुकी बहुत टेस्टी मज़ेधार तो चलिए फटा फट से रैस्पी शुरू करते हैं आलू मटर की जट पट सबजी बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे 250 ग्राम बॉयल आलू इसको मैंने पहले से बॉयल कर रखा है और ये 250 ग्राम हमारे मटर के दाने हैं इसको हमने बॉयल करके ठंडे पानी में डाल दिया ताके कुकिंग प्रसेस रूख जाए इसी वज़से इतने ग्रीन दिख रहे हैं और हमने तीन बड़े टमाटर लिया है टमाटर की कॉंटिटी अपने टेस्ट के कॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं दो हरी मिच लियें और तोड़ा सा धनिया लिया एरा इसमें डालने के लिए जो इस पैसेस लगेंगे वो कुछ यूँ हैं मैंने हाफ टी स्पून जीरा लिया है साबीत और हाथ साबीत ही मैंने मेति दाना लिया है इसको मैंने आदा आदा ले लेना है और साथी मैंने half teaspoon से بھی कम हापमने healthy powder लिया है और 1 teaspoon हमने नमक लिया है white salt जो घर में डिली उस करते हैं और भी guidance अपने घर्ट चिली powder लिया है ये अपनेने टेसके recording मसाले घटा बढ़ा सकते हैं और ये लिया है बाजी मसाला ये मैंने घर में बनाया है तो अगर आप इसे मसाले को देखना चाहतें कि मैंने कैसे बनाया है तो आपको कमुण में लिखिए तो मैं इस की बनाने का तरीक जरूरार बताओंगी मेटी जीरा हाल से कर ना है इस प्राइब करना है कि इसे हमेंजामिल करना ऐ आलू है इसे हमेजामिल कर देना है जले ऑगो भी जलाना नहीं है अगर अलुक्त अणओ करते यहां मेद्राइश क्रतरा देना है हल्दी मिर्चा धनिया बैसे डाल तर इस तो हम पूवी तरह से सोटे करना है ँस तो इस तो अचा एक अध़ कलर बहुत अच्छा आजाता है और आब हमें इसमें शामिल करना है यह पंजी मसाला सोटे करेंगे और इसको डालते ही हमें इसमें डाल देना है टमाटर अगर आपका दिल्च राइब इसके चोटे पीज करके भी डाल दे हमें इसी तरह के अच्छे लगते सब्सक्राइब सकते हैं और इसी के साथ ही डाल देंगे यह घृन मटर यह हैं मिक्स करते हैं यह जबनाद मज़ी पनी सबस्ते हैं इस दो चोटी दाली है और इसको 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 मिलांगे बाइधा डीनिया ताकि मसाले अच्च से मिक्स होजा खुश्व जाक लोकिवी 1914 कुछ की मिनट हुए है कि हमारी सब्जियों में मसालों में खुश्व है और गैस की फ्लेम हम हम बन्द करते हैं और एसमें हरे दनिय से गांश करते हैं और सबसी ये मारी ये 5 मिनट में भी से भी कम में तयार ed toxic किती टेस्टी डेखने में भी गूड लुकिंग है और खाने में भी बहुत मज़ी किये है। खुश भूब बहुत अच्छी आ रही है। इस तरह से बहुत कम टाइम में आप मिन्टों में सब्सी बना सकती है। सुकी हुई बहूँ टेस्टी है। तो अब हम गैस की फ्लेम ब के साथ लाफीज